लिम्रा नियूज हम दिखाते हैं सच देश प्रदेश की सची खबरों के लिए देखते रहिए लिम्रा नियूज जो जूटे और बैमान लोग थे उनसे लडाई थी और जनता ये चाहती थी कि प्रदेश में परिवर्तन और बदला हो और अखलेश यादो जी प्रदेश के मुखपंत्री बने लेकिन भारती जनता पार्टी ने बड़े पैमाने पर धांदली करके लोग तंत्र की हत्या करके इचनौ जीतने का काम किया है हम लोग लगातार जनता की समस्याओं को लेके जन मुद्दों को लेकर के संघर्ष करने का काम करते रहे हैं और पिछले पांच सालों में लगातार महंगाई बड़ी है बेरुजगारी बड़ी है अपराद बड़े हैं जनता का जीवन दुभर हो गया था सारे वर्क के लोग परशान थे ऐसी हालात में भारती जनता पार्टी की सरकार बनने से यह स्पस्ट हो गया है कि कहीं न कहीं बैमानी और लोगतंत्रकी हत्या करके यह सरकार बनी है अठाइस फरवरी को हम लोग लखनों में मदगणना इस्थल के बाहर मौजूद थे हम लोगों को पहली बार यह पहले ऐसास था कि भारती जनता पार्टी बैमानी करने का प्रयास करेगी और प्रसासन पर दबाव डाल करके वोटों को लूटने का काम करेगी 28 फरवरी को हमको मालूम हुआ कि स्ट्रांग रूम के बाहर एक गाली खड़ी है उस गाली में चार-पांच लोग हैं हम लोग वहां पर दोड़े तब मालूम हुआ कि उस गालीने भागने का प्रयास किया हमने दोड़ा करके उस गाड़ी को पकड़ा और उसमें लकनो सेंटर्ल के आरो मौझूद थे हमने उनसे कहा कि इस गेट के अंदर कोई गाड़ी जाने की अनुवती नहीं है फिर ये गाड़ी कैसे लेकर के आप गए और जब हम लोगों ने उस गाड़ी की तलासी लेने का का किया तो उसके अंदर लोहे की राड हतोड़ा छेनी आरी पेचकस प्लास ताले चाबी और सील मौझूद थी यह ताला तोड़ करके मशीन को मेहर फिर करके और फिर से ताला बंद करने का सारा इंजाम था उसके बाद हम लोगों ने शिकायत करी हम लोगों की मांग पर वहा लगाने का काम हुआ तो फिर यह काम बलारस गोरपूर बलिया बस्ती सजापूर या प्रदेश के किसी और जलेमर क्यों नहीं हुआ इसका मतलब है कि चुनाव आयुक जो है वो निश्पक्ष नहीं था उसका प्रमाड यह है कि मुक चुनाव आयुक उसका कारकाल खतम हो ग किनicity करने का काम किया हम लोगों की सिकायत पर लग्णोस सेंटल के आरों की जाच हुए और जाच प्योशी पाये गया और लग्णोसेंटल की आरों को उठाये गया जो इस बात का प्रमाण है कि भारती जन्ता पार्टी की सरकार ने प्रसासन को दवाओं में ले करके बैमानी करने के काम किया था हम लोग इस बैमानी को रोकने में सफल हो गए जो लोग रोक नहीं पाए लोग चुनाव हार गए लेके पहले तरह से मालूम हो गया था कि भारती जन्ता पार्टी बैमानी करने का प्रयास कर रही थी और हम लोगों को बाद मालूम हुआ कि जो और हम चाहते हैं कि उसकी आप लोग जाज करें जो मशीन इवियम मशीन पर वोट पड़ रहे थे उस वोट के उपर लगा था कैम कैमरा और उस कैमरे के अंदर जो लोगों डाल ले थे उन सब लोगों की फोटो आ रहे थी तो सी सीटी कैमरा एवियम मशीन के उपर लगाने का किसने आदिश किया था और मुक्ष चुनाव आएक जो है वो धीमे धीमे जब चुनाव आता गया तो वह इतना खुल करके बैम कियात अपने आरों को पकड़ने का काम किया और जाच के बाद यह प्रूफ हो गया कि आरों ने बैमानी करने का प्रयास किया था यह कोई कारण नहीं है कारण यह है कि भारती जनता पार्टी के किलाब पूरा महुल था जनता परिवर्तन और बदलाओ कराने का मन बना चुकी थी भारती जनता पार्टी ने प्रसासन को दबाओं में ले करके तमाम तरह की बैमानी करने का काम किया है हमारे लखनों मच्छित के अंदर आज भी जनता यह चाहती थी कि अखलेश जादो जी प्रदेश के मुखमंत्री हों हमने जनता से चुनाओं में जो वादे करने का काम किया था हमारी सरकार नहीं बनी है लेकिन हम उन वादों को पूरा करने के लिए सडक से विधान सभा के अंदर तक संगस करने का काम करेंगे अभी चुनाओं लख्णों नगर निगम के होंगे हम लोग वहाँ जीतने का काम करेंगे और 2024 में जो केंद्र में भाजपा की सरकार है उसको हटाने के लिए गैर भाजपाई दलों को और गैर कांगरेस दलों के खिलाप वर्चा बनेगा और हम लोग यह चाहेंगे हमारी यह चाह होगी कि अगले शादो जी देश के अगले प्रधान मंतरी बने जो प्रदेश में जालिम सरकार थी इसने पांस साल लगातार जनता के उपर जुल्म अन्याय करने का काम किया है जनता ने इसको अपना वोट नहीं दिया है सरकार बनने से जनता में कहीं कोई खुशी नहीं है कहीं कोई पर भी आप मालूम कर लिजे कोई वर्ग भी खुश नहीं है जब लोगों ने वोट नहीं दिया तो इतनी बड़ी संख्या में वोट निकलने का जो कारण है उसी बैमानी है दूसरी बात यह है कि बहुजन समाज पाटी ने अपना सारा बौत ट्रांस्पर लने का काम किया भारत से ना पार्ती में आपSब कहना है कि हम लोग जनता की लगाई लने का काम करते ठ Toby और सडक से लेकर के विधान सभा के अंदर तक घो यह हम लोग संगर्स करने का काम करेंगे और जब कभी भी कहीं पर जुल्म और अन्याय होगा हम लोग जुल्म और अन्याय को रोकने का काम करेंगे आज से 47 साल पहले इस देश में आपात का लगा था लोगतंत्र की हत्या करने का काम हुआ था आज फिर से लोगतंतर की हत्या करने का काम हो रहा है लोतंतर को बचाने के लिए हम लोग हर संगस करने का काम करेंगे लखनाओ की जनता को अबार सर प्रतम लखनाओ महानगर में रहने वारे लोगों ने समाजवादी पार्टी को भरपूर वोड़ दिया इसके लिए बदायों धन्वा देता हूं दो सीटे हमारी सहर में जीती तीन सीटों पर कांटे की टकर हम लोगों ने लड़ी है तो लखनव के लोगों ने समाजवादी पार्टी पर विश्वास किया है उसका कारण यह है कि लखनों में समाजवादी पार्टी की लोगों ने निरंतर जन समस्याओं को ले करके संगर्स करने का काम किया चाहे वो लाठी चली हो चाहे जेल जाना पड़ा हो समाजवादी साथियों ने मिल करके सारे लोगों ने मिल करके लखनों में बड़े-बड़े परदसन किये आं उसी का नतीजा है कि आज लखनव सहर में बड़ी संक्या में लोगों ने समाज़ादी पाल्टी गोड़ देने का काम किया है इसलिए मैं लखनव के लोगों को धन्वाद बढ़ाई देता हुआ